कराह रही है मानवता आतंक वाद मिटाने को भारत भी तयार खड़ा है आतंकी निप्ताने को जब भी बड़ा है पाप धरा पर हमने ही बोजो उतारा है हम राम कृष्ण के वनसज है जिसने रावण और कंश कमारा है मानव अधिकार महोदय इस सब्द को सुनकर मेरे मन के दो बिंदों के मध्य एक दिल गिरोदा भासुत पन होता है क्योंकि या तो इस सब्द की महत्ता और प्रसंगिक्ता का कोई अर्थ नहीं और यदि अर्थ है तो हम सुरक्षाबल मानव नहीं अर्थात जिस मानव अधिकारों की वेदी पर अस्रित होकर पत्थरबाज, नकसलवाद, उक्रवाद और आतंकवाद के मरणवा हरण पर ये मानव अधिकार के ठेकेदार भेडिया विलाप करते हैं परंतु वास्तविक्ता तो यह है कि मानव अधिकारों की अनुपालन की जंजीरों में जकड़े हम सुरक्षाबल एक आईडी कई जवान दुस्मन की पहल सैनिकी सहादत जैसे जोलन्त उधारणों का निर्मन सक्षाद कार करते हैं महोदय जहां कानून वेवस्था चर्मरा जाती है आतंकी हुकूमत चलती है मानवता का स्थित्व खत्रे में पढ़ जाता है वह अपना हस्तानती स्थापित करने के लिए स्वस्त्र सुरक्षा बलों की तैनाती की जाती है ऐसे कठीन परिस्थिती में मानव अधिकारों का अनुपालन करते हुए आतंकवाद यह उनुगरवाद के विरुद लड़ना वो भी प्रभावी तरीके से कता ही संभव नहीं है एक साइनीक होने के नाते मैं यही कहूंगा कि सस्त्र मिलिया है कर्म करो सर्वनास करो में तो क्या करोगे मानव अधिकारों का महोदय मानव अधिकारों के अनुपालन का ही नतीजा है कि पश्चिम पंगाल के छोटे से गाउन नकसलवाडी से सुरुवा नकसलवाद हमारे देश के 240 जिलों में फैल चुका था लेकिन जब सुरक्षा बलों ने उनके खिलाप सिमट कर रहा गया है महोदय सुरक्षा बलों को मानव अधिकारों का पाठ पढ़ाने वाले मैं अपने भी पक्षी साथियों से पूछना चाहता हूं कि जो कारगिल जो कासमीर में जो कारगिल युद के बाद पकिस्तान के लवारी सेनिकों के सों को उनके धर्म के अनुसार दफनाया वो है हमारे सुरक्षाबल जिन्हों ने इसी वर्स 11 जुलाई को पाक अधिकरित कस्मीर से बहकर आये मासूम बच्ये के सौ को प्रोटोकाल तोड़ कर पकिस्तानी सेना को लोटाया वो है हमारे सुरक्षाबल जो कास्मीर के इसकूली बच्चों को दुस्मन की गो मेरे साथियों, हम सैनिक भी इंसान हैं, हम भी मानव अधिकारों का सम्मान करते हैं, लेकिन राष्ट की सुरक्षा के साथ सम्झवता नहीं कर सकते। जवान सहीद हुए, हमारे देश में 1993 से लेके अब तक लगवग 8390 आतंकवादी और उग्रवादी हमने हो चुके हैं। जाते हैं, दर्द तो हस से तब गुजर जाता है, जब सर्जिकल इस्ट्राइक और एर इस्ट्राइक जैसे सफल आउपरेशनों के लिए हम से सबूत मांगे जाते हैं। हमारे धार में ग्रंथों में कहा गया है कि सीता हरण किया रावण ने मानवता को ललका रहा था, सिर्राम प्रभू ने रावण को लंका में घुस कर मारा था। जो रच रहे सड़ेंत्र उन्हें क्या घुस कर मार नहीं सकते। महोदय मैं अपने विपक्षी साथियों से पूछना चाहता हूं कि जब आतंकवादी हम पर अंदाद उन्द गोली बारी करें तो क्या हम सफेद जंडा लेकर मानव अधिकारों का सांती पाट करें। आतंकियों को पनाव देने वाले इस्थानियों लोग हम पर गाली गोली और पथर बरसाते रहें और हम उन्हें प्यार माटते रहें। नहीं महोदय नहीं प्यार और सम्मान तो वहां माटना चाहिए जहां से वापसी की उमीद हो। महोदय महां नहीं कहता कि मानव अधिकारों का अनुपालण नहीं करना चाहिए लेकिन वे लोग जो मानव अधिकारों का दूर्पयोग करके सुरक्षाबलों को प्रभाव हीन करने की कोशिस करते हैं।